नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं सुमित चौधरी और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जापान के प्राचीन धर्म shintoism के बारे में। तो अगर आप shintoism को क्लोजली देखेंगे तो इसकी जो नेचर है वो आपको दिखेगी थोड़ी स्पिरिचुअल फिलोसॉफी जैसी, थोड़े इसमें आपको कल्ट्स, ट्रेडिशंस इस तरह से दिखेंगे जिसको जो आपको वे ऑफ लाइफ के बारे में बताएंगे। हालांकि इसको कहा जाता है जापानीज़ एथनिकल रिलीजन, लेकिन ये जो वेस्टर्न रिलीजन्स हैं जैसे क्रिश्चियनिटी है, जुडाइज्म है, इनसे थोड़ा डिफरेंट है। उस तरीके का रिलीजन नहीं है कि एक सुपरनेचुरल पावर है, उसके बाद इनकारनेशन की बात हो रखी हो, एक ही गॉड की पूजा करनी हो या बहुत सारे गॉड्स की पूजा करनी है और उसके थ्रू एक कोई होली टेक्स्ट में आपको वे ऑफ लाइफ के बारे में बता दिया गया है और हार्ड एंड फास्ट रूल बता दिए गए हैं। इस तरीके का ये रिलीजन नहीं है, ये थोड़ा डिफरेंट है। और डिफरेंट कैसे है उसी को हमें आज समझना है कि इसकी हिस्ट्री क्या है, इसके बिलीफ क्या हैं और जो इसको मानने वाले लोग हैं वो किस तरीके की जीवन शैली को एक तरीके से फॉलो करते हैं। तो चलिए देखते हैं shintoism. shintoism के बारे में जानने से पहले हम देखते हैं कि Ancient Japan जो था उसमें मेनली कौन से रिलीजन फॉलो किए जाते थे। तो अगर बात करें Ancient Japan की तो उसमें मेनली दो रिलीजन थे, एक थे shintoism, एक था दूसरा था Buddhism. तो अगर बात करें Buddhism की तो Buddhism तो काफ़ी लेट पहुंचा था जापान में, लगभग सिक्स सेंचुरी के आसपास ये इसकी एंट्री होती है जापान में। इससे पहले जो मेन रिलीजन था जापान में वो shintoism ही था, जो कि सैकड़ों और हज़ारों सालों से यहाँ पे फॉलो किया जाता था। इसके काफ़ी पुराने आपको अवशेष भी मिल जाते हैं। तो Buddhism जो है, Buddhism का ओरिजिनेशन जो है इंडिया में हुआ। हालांकि गौतम बुद्धा का जन्म नेपाल में हुआ था, कपिलवस्तु में, और उन्होंने अपनी जो मेनली जो टीचिंग्स हैं वो इंडिया में दी। सारनाथ से ही उनकी टीचिंग्स की शुरुआत होती है। गया में उनको एक तरीके से वो मिला था, इनलाइटनमेंट मिला था। तो Buddhism का राइज इंडिया में होके फिर चाइना से होता हुआ, कोरिया से होता हुआ ये जापान में सिक्स सेंचुरी में पहुंचा। लेकिन उससे पहले shintoism यहाँ पे था और आज ये दोनों ही रिलीजन फॉलो किए जाते हैं पूरे के पूरे जापान के अंदर। जापान की अगर आज के समय की डेमोग्राफी देखें और वहाँ का रिलीजियस अफिलिएशन देखें 2012 के अकॉर्डिंग, जो कि ब्रिटानिका का ये डेटा है, और ये कहता है कि यहाँ पे जो पॉपुलेशन है वो 79.2% पॉपुलेशन जो है वो shinto religion को फॉलो करती है। 67% के आसपास पॉपुलेशन जो है वो Buddhism को फॉलो करती है, 1.5% पॉपुलेशन क्रिश्चियनिटी को और 7.1% पॉपुलेशन जो है वो अदर रिलीजन्स को फॉलो करती है। अब आप कहेंगे कि ये तो मिला के डेटा 100% से ज़्यादा हो गया, ऐसा कैसे हो सकता है? तो वो ऐसा इसीलिए हो रहा है क्योंकि जो Buddhism और shinto religion है इसके जो मानने वाले लोग हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि कुछ ऐसे लोग हैं जो Buddhism को भी मानते हैं और shintoism को भी मानते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे लोग भी हैं जो सिर्फ shintoism को मानते हैं, कुछ ऐसे भी हैं जो सिर्फ Buddhism को मानते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग ऐसे हैं जो कि दोनों ही कल्ट्स को मानते हैं।
अगर आज के समय अगर आप इन दोनों रिलीजन्स को देखेंगे जापान में तो आपको ये इनसेपरेबल दिखेंगे। बहुत सारे ऐसे कल्ट्स हैं लोग जो कि shintoism के फॉलो करते हैं, बहुत सारे ऐसे कल्ट हैं जो कि Buddhism के फॉलो करते हैं, और वो अपने आप को कोई टैग भी नहीं देना चाहते। वो ऐसा नहीं कहते कि हम बुद्धिस्ट हैं, हम shintoism को मानने वाले Shinto हैं, ऐसा भी नहीं है। Shinto की जो सिरेंस हैं जिनको जिंजा जिंजा या क्या बोलते हैं शिंजो कहा जाता है, वहाँ पे लोग जाते हैं, लेकिन वो फिर भी अपने आप को shintoism का एक तरह से फॉलोअर कहते नहीं हैं, ओपनली आके ऐसा नहीं कहते। कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उनके ट्रेडिशन में ही है कि वो अपना ऐसा नहीं है कि अपना बहुत ज़्यादा लोगों के सामने दिखाते हैं। उसी तरीके से Buddhism को भी फॉलो करते हैं। अगर आप बात करें, जैसे कि मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर बताता हूँ कि जब भी किसी बच्चे का जन्म होता है तो वहाँ पे एक रिचुअल फॉलो किया जाता है shintoism में कि उस बच्चे को श्रीन में लेके जाया जाता है, कुछ रिचुअल्स फॉलो करवाए जाते हैं। तो वो ट्रेडिशन जो है वो मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन वहाँ पे फॉलो करती है। लेकिन अगर बात करें किसी के डेथ के बाद उसका जो अंतिम संस्कार होता है तो वहाँ पे जो ट्रेडिशन फॉलो होता है वो shintoism के अकॉर्डिंग नहीं होता। ज़्यादातर लोग जो हैं वो Buddhism के अकॉर्डिंग ही अपने ट्रेडिशंस को वहाँ पे फॉलो करते हैं। किसी का अंतिम संस्कार के जो विधि विधान है उसको Buddhism की ट्रेडिशन से फॉलो करवाते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये इन दोनों रिलीजन को काफ़ी इनसेपरेबल बनाते हैं कि दोनों ही तरीके के लोग, Buddhism को मानने वाले और जो shintoism को मानने वाले लोग एक दूसरे के कल्ट्स को इस्तेमाल करते हैं और उनको फॉलो करते हैं, और एकदम चल रहा है, एकदम मज़े से चल रहा है, दोनों रिलीजन में कोई भी कॉन्फ्लिक्ट है ही नहीं यहाँ पे। तो चीज़ें कैसे हुई ये समझेंगे। और shintoism की ही बात हो रही है, shintoism जैसे रिलीजन और कुछ रिलीजियस आइडिया आपको Confucianism, टाओइज्म में मैंने बताए हैं, जो चाइना के एंशिएंट फिलोसॉफीज और रिलीजन हैं, इनको भी आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि ईस्ट एशिया के अंदर जो रिलीजन थे और जो फिलोसॉफीज थी वो काफ़ी अलग थी अगर आप कंपेयर करें वेस्टर्न कल्चर से और वेस्टर्न जो फिलोसॉफीज हैं उनसे। तो इनके थोड़े आइडियाज़ भी अलग थे, इनका जो तरीका था डाइटीज़ को पूजा करने का और फिलोसॉफी को वो अलग था, बताने का तरीका भी थोड़ा अलग था। वो चीज़ें आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। अब हम shintoism की बात करेंगे, उससे पहले जापान की ये देख लेते हैं डेमोग्राफी, ये जियोग्राफी। जापान पड़ता है नॉर्थ पैसिफिक ओशन में, और ये जापान जिसकी राजधानी टोक्यो है। साल 1946 में यहाँ पे हिरोशिमा और नागासाकी में दो एटम बम गिरे थे, आपको पता है। जापान पूरी तरह से बर्बाद हो गया था दूसरे विश्व युद्ध में। उसके बावजूद भी आज जापान अपने पैरों पर इस कदर खड़ा उठा कि वो डेवलप्ड नेशंस में जाना जाता है, न कि डेवलपिंग नेशंस में। तो इस जापान में जो रिलीजन और जो फिलोसॉफी फेथ फॉलो किया जाता है, जो जिस तरीके का ये जीवन जीते हैं, उसको समझने की आज हम कोशिश करते हैं।
तो shintoism या Shinto जो है वो एक एथनिकल रिलीजन है, एक स्पिरिचुअल फिलोसॉफी है जो कि जापान में ही ओरिजिनेट हुई और मेनली जापान में ही फॉलो की जाती है, और दूसरी जगहों पे जाके देखेंगे तो आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है। Shinto जो शब्द है इसका अगर लिटरेरी मीनिंग देखें तो वो होता है the way of kami. Kami का जो रास्ता है उसी के तहत अपने जीवन को जीना ही क्या है, shintoism है। तो अब हमें समझना होगा कि kami क्या है। और kami का अगर kami वैसे शब्द जापानीज शब्द है तो इसका अगर ट्रांसलेशन इंग्लिश में करें तो वो होता है गॉड या डाइटी, लेकिन ये अधूरा है, इसका ये इसका अधूरा मीनिंग है, इतना ही सीमित है नहीं एक्चुअल में जापानीज लैंग्वेज में इसका मतलब। अगर shintoism में इसका वाइड मीनिंग देखेंगे तो वो काफ़ी डिटेल में है और उसको हम आगे समझेंगे कि एक डिवाइन पावर के तौर पे इसको देखा जाता है, एक सेक्रेड सुपर पावर की तरह तो नहीं, आप इसको एक, एक इस तरीके की पावर के रूप में देख सकते हैं जो कि डाइटीज़ और गॉड को तो बताता ही बताता है, लेकिन साथ साथ में दूसरी चीज़ों को भी बताता है, एक स्पिरिचुअल आइडिया को भी बताता है। ठीक है, इसको हम आगे बताऊंगा मैं आपको, आगे इसके बारे में स्लाइड्स भी हैं। तो ये एक कॉन्सेप्ट था shintoism का। और छठी शताब्दी में जब Buddhism यहाँ पे आया, Buddhism का मैंने बताया कि कोरिया के थ्रू होता हुआ जापान में पहुंचा था छठी शताब्दी में। तो छठी शताब्दी में जब Buddhism पहुंचा तो Buddhism का भी shintoism पे बहुत प्रभाव पड़ने लग गया। और उसका कारण ये है कि आने उस समय पे, आने वाले समय में Buddhism को ज़्यादा एक तरह से एक्सेप्टेंस मिलने लगी जापान में और लोग बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट कर रहे थे और Buddhism को फॉलो करने लग गए। तो जो shintoism को भी फॉलो कर रहे थे लोग, उन्होंने भी अपने ट्रेडिशन में Buddhism के ट्रेडिशंस को अपनाने लग गए, उन रिचुअल्स को अपनाने लग गए। तो क्या हुआ कि दोनों कल्ट्स एक दूसरे में बहुत ज़्यादा मिक्सअप हो गए, इनसेपरेबल हो गए। और आगे देखने को मिलेगा कि बहुत ज़्यादा ओवर पावर कर दिया था Buddhism ने, ओवर शेडो कर दिया था shintoism को। तो shintoism के ऊपर Buddhism का बहुत प्रभाव पड़ा और वो प्रभाव अभी तक आपको देखने को मिलता है। अगर shintoism को एज ए रिलीजन आप कंपेयर करेंगे दूसरे रिलीजन से तो आपको यहाँ पे न तो कोई founder मिलेगा, ठीक है, जैसे जीसस क्राइस्ट क्रिश्चियनिटी के founder हैं लेकिन यहाँ पे कोई founder नहीं है। यहाँ पे न कोई ऑफिशियल स्क्रिप्चर है, जैसे सभी धर्मों में कोई ना कोई स्क्रिप्चर होता है, जैसे Hinduism में गीता है, उसके अलावा Islam में कुरान है, बाइबल है क्रिश्चियनिटी में, लेकिन यहाँ पे कोई एक होली टेक्स्ट नहीं मिलेगा। इसका मतलब कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बने हैं कि क्या क्या चीज़ें, क्या क्या चीज़ों को आपको ऐसे ही फॉलो करना है। कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि स्वर्ग नरक नहीं है, कोई ऐसा नहीं है कि आपको मोक्ष कैसे मिलेगा, ये सब चीज़ें यहाँ पे नहीं है। कोई फिक्स डोगमा नहीं है क्योंकि सेक्रेड टेक्स्ट ही नहीं है। तो यहाँ पे क्या है, preserved its guiding belief throughout the ages. तो जो बिलीफ और जो ट्रेडिशंस, जो कल्ट्स, जो रिचुअल्स को ये फॉलो करते आ रहे हैं हज़ारों सैकड़ों सालों से, उसको पीढ़ी दर पीढ़ी आगे पहुंचाते हैं, लोग उसको फॉलो करते जाते हैं और उसी से हम इस रिलीजन को समझने की कोशिश भी करते हैं। इसीलिए क्या होता है कि कोई भी रिलीजन जिसके बारे में एक सेक्रेड टेक्स्ट नहीं हो, जिसके बारे में कोई होली बुक नहीं हो, उसको समझना थोड़ा और मुश्किल हो जाता है, क्योंकि सबके अलग-अलग ट्रेडिशंस को रीड करके समझ के ही आप उनको देख सकते हैं। तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग वर्जन भी मिलते हैं ऐसे रिलीजन के, ठीक है। तो इनको हम देखते हैं कि किस तरीके की चीज़ें हैं। अब ये क्लोज टू स्पिरिचुअलिटी कैसे है? देखिए, मैंने जब Confucianism बताया था तो मैंने कहा था कि वो एक फिलोसॉफी, एक वे ऑफ लाइफ ज़्यादा है, न कि एक रिलीजन। वो मैंने बताया था रिलीजन और फिलोसॉफी में डिफरेंस क्या होता है, वो आप जाके देख भी सकते हैं। अगर यहाँ पे shintoism की बात करें तो इसमें आपको एक वे ऑफ लाइफ किस तरीके से जीनी है उसके बारे में बात ज़्यादा की जाती है, अपनी प्रैक्टिसेस के बारे में ज़्यादा बात की जाती है, आपकी प्योरीफिकेशन बिलीफ के बारे में ज़्यादा बात की जाती है। ऑल्दो इस चीज़ के बारे में ज़्यादा बात नहीं होती कि सेंट्रल डाइटी क्या है, एक सुप्रीम पावर क्या है, उसके, उसके एक तरह से शरण में चले जाओ वही आपका उद्धार कर देगा, ऐसी चीज़ें यहाँ पे ज़्यादा देखने को नहीं मिलती। वर्शिप करते हैं, ऐसा नहीं कि वर्शिप करते ही नहीं है, वर्शिप करते हैं, लेकिन वर्शिप भी इनके यहाँ पे एक परफॉर्मेंस ऑफ रिचुअल की तरह है कि जैसे एक ट्रेडिशन है, पूजा करनी है और kami जिसको ये गॉड की तरह मानते हैं, kami जो कि एक काफ़ी बड़ा विजन है, बताऊंगा मैं आपको। तो पूजा करते हैं लेकिन उस तरह से पूजा नहीं होती जैसे कि क्रिश्चियनिटी में या फिर Hinduism में हम करते हैं, उस तरह से पूजा यहाँ पे नहीं होती है, थोड़ा अलग इनका तरीका है। Shintoism का जो गोल है, पर्पज है, जैसे हर एक रिलीजन में अलग-अलग गोल्स होते हैं। कुछ रिलीजन का होता है कि इनलाइटनमेंट होना, जैसे इनलाइट का होना Buddhism का ही एक बहुत सेंट्रल आइडिया है इनलाइटन का। उस तरह से इसका ये नहीं है, इसका ये है कि to be touch with kami, kami के साथ एक टच में रहना, kami के साथ एक समन्वय स्थापित करना, वो एक इसका कॉन्सेप्ट है। जैसे Confucianism में था ना कि सोसाइटी में हार्मनी को इस्टेब्लिश करना उसका सेंट्रल आइडिया है, वही है एक पर्पस, गोल वही होना चाहिए। तो उसी तरीके से यहाँ kami जो है वो है कि स्पिरिचुअल एनर्जी है ना, उसके साथ एक तरीके से आपको इंटरलिंक्ड होना है, उसके साथ आपको समन्वय, समन्वय स्थापित करना है सेक्रेड रिचुअल्स के थ्रू, ठीक है। अपनी लाइफ को प्योरीफाई रख के कुछ ट्रेडिशंस को, रिचुअल्स को फॉलो करते हुए आप ये कर सकते हैं। तो अब ये kami क्या है, kami के बारे में बहुत बार बात आ चुकी है। kami क्या है, kami का अगर आप मीनिंग देखेंगे इंग्लिश में तो ये आ जाएगा गॉड या गोडेस या डाइटी, लेकिन ये इससे काफ़ी आगे है, इसका कॉन्सेप्ट इससे ज़्यादा बड़ा है, जिसमें आपको स्पिरिट, फिनोमिना, होली पावर्स, इन सब के बारे में बात हो जाएगी। फिनोमा, फिनोमिना किस तरीके के, सब फिनोमिना नदियों का बहना, पहाड़ियों पर झरने का बहना, पहाड़ियाँ, नदी, नाले, सी, सब चीज़ें जो बड़े फिनोमिना हैं, जो इस नेचर में बहुत महत्वपूर्ण हैं, उन सभी को एक तरीके से ये माना जाता है कि ये kami का हिस्सा है और सब कुछ kami के ही द्वारा एक तरीके से कंट्रोल किया जाता है, ये kami है। और जो एंसेस्टर्स हैं उनकी भी पूजा की जाती है, एनिमल्स एक तरीके से जो नेचर की पूजा करना, एनिमिस्टिक रिलीजन जैसे होता है ना, उस तरह से जैसे टेंगरिज्म वगैरह है, उस तरीके से यहाँ पे भी यहाँ इन चीज़ों को जो नेचुरल फीचर्स हैं उनको बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है। ये kami का हिस्सा माने गए हैं। और जो एम्परर हुआ करता था जापान में उसको काफ़ी ऊपर माना जाता है, वो भी kami की तरह माना जाता है। और साथ ही साथ इन kami को ऐसा नहीं माना जाता कि ये ओमनीपोटेंट हैं, जैसे जो रिलीजन है दूसरे रिलीजन हैं उनको आप देखेंगे कि जो ईश्वर है उसको ओमनीपोटेंट सुपीरियर माना जाता है, सबसे सुपर नेचुरल पावर है उसके पास, वो सबसे समझदार है, उससे ऊपर कुछ नहीं है, वो इमोर्टल है। ऐसे कॉन्सेप्ट इसमें है नहीं। और देखिए जो ह्यूमन बीइंग है वो भी डेथ के बाद अगर वो एक अच्छा ह्यूमन बीइंग है तो वो भी एक kami बन सकता है। और जो स्कॉलर हैं, जो फेमस स्कॉलर रहे हैं shintoism के, उनको kami की तरह आज भी माना जाता है। और ऐसा माना जाता है कि लगभग आठ मिलियन kami हैं पूरे जापान में, और उनके जो वो भी बने हुए हैं, श्राइन्स भी बने हुए हैं बहुत सारे, आठ मिलियन। और कई लोग कहते हैं कि कुछ नंबर आप डिफाइन नहीं कर सकते, इन्फिनिटी नंबर ऑफ यहाँ पे कामीज़ हैं, उनकी कोई लिमिट नहीं है, सीमा नहीं है। तो बहुत ज़्यादा ये इस तरीके से कामीज़ को वो मानते हैं। तो काफ़ी एक बहुत ही बड़ा स्पिरिचुअल आइडिया है, न सिर्फ उसको गॉड या गॉडेस के ही तरह से देखना सही नहीं होगा। उसके बाद बात करें कि kami को किस तरह से देखते हैं जापान के लोग, तो पुराने समय की अगर बात करें यगोई पीरियड तक, यग यगयोई पीरियड जो है वो लगभग आप 300 एडी तक का जो समय है ना उसको मानते हैं, 400 बीसी से लेके 300 एडी तक के जो समय है उस तक जो है इसको माना जाता था कि kami जो है वो एक फॉर्मलेस और इनविजिबल रेल्म है। देखिए ऐसा नहीं माना जाता shintoism में कि जैसे बहुत सारे रिलीजन में मानता है ना कि हम अर्थ पे रहते हैं, अर्थ रेल्म पे रहते हैं और एक ऊपर हेवन रेल्म है, वहाँ पे गॉड रहता है और वहाँ पे सुपर नेचुरल पावर सारे अर्थ को और नीचे वाले जितने भी प्लैनेट्स हैं उनको कंट्रोल करता है। ऐसी चीज़ यहाँ पे नहीं दे रखी है। यहाँ पे कह रखा है कि अर्थ पे ही ह्यूमन बीइंग्स भी हैं और kami भी हैं, दोनों ही यहीं पे हैं, वो इन इनहेबिटेंट हैं। लेकिन kami जो है वो एक इस तरीके से हैं कि उनको देखा नहीं जा सकता, वो फॉर्मलेस हैं, वो इनविजिबल हैं। ये चीज़ पुराना आइडिया था। अब क्या होने लग गया बाद में, जब Buddhism सिक्स सेंचुरी में यहाँ पे आया तो Buddhism के साथ साथ आपको पता है Buddhism के भी दो सेक्ट हैं, अब हीनयान महायान, जो मेन सेक्ट यही थे। तो यहाँ पे क्या हुआ कि स्टैचूज वगैरह की बात भी होने लगी, तो स्टैचू kami के भी बनने लग गए, जो जैसे Buddhism के जो यहाँ पे बन रहे थे स्टैचूज बन रहे थे, तो shintoism के लोगों ने भी इसको थोड़ा सा उस तरह से अपग्रेड कर लिया, क्योंकि Buddhism का प्रभाव भी था shintoism पे, तो इनके स्टैचू बनने लगे kami के। और वो kami के जो स्टैचूज हैं उनको ही कहा जाने लग गया शिंजो। जो मंदिर, जो शिरिन्स जो बोलते हैं, जो बनने लगे उनको शिंजो, जिंजा या फिर जिनको शिरिन हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो kami जो है वो जहाँ भी, भी जिस स्पेशल प्लेस पे रखा जाता है उसमें जो मतलब वो कोई भी हो सकता है। kami सिर्फ एक टेंपल की बात नहीं, जैसे ये तो शिरिन हो गया, बड़ा शिरिन्स है शिंजो जिनको कहा जाता है, लेकिन साथ साथ ही जो पेड़ पौधे हैं, नाली नदी हैं, नदी हैं, बड़े बड़े झरने हैं, बड़े बड़े माउंटेन्स हैं, उनको भी kami का एक सेक्रेड प्लेस माना जाता है। वेलकनो हो गए, बड़े रॉक्स हो गए, इन सब चीज़ों को kami का हिस्सा माना जाता है कि ये सेक्रेड प्लेस है यहाँ पे shintoism में। तो जब भी आप किसी भी kami के सेक्रेड प्लेस पे जाते हो तो वहाँ पे आपको या तो मिलता है टोरी गेट, बड़े बड़े श्रीन्स हैं वहाँ पे आपको टोरी गेट मिलेगा, या तो एक टोरी गेट मिलेगा या फिर बहुत हज़ारों की संख्या में भी टोरी गेट्स मिल सकते हैं, जहाँ पे व्यक्ति जब कोई भी इस श्रीन में जाता है तो अपने आप के प्योरीफिकेशन के बाद ही इसमें एंट्री लेता है। यहाँ पे एक तरीके से ऐसे झुक के प्रणाम करते हैं ना, जो जापानीज ग्रीटिंग का स्टाइल है, उस तरीके से ये लोग यहाँ पे जाते हैं। तो इसका इस तरीके से ये गेट बना होता है, टोरी गेट इसको बोलते हैं। और साथ ही साथ इस टोरी गेट के ऊपर या फिर अगर कोई पेड़ है या फिर कोई माउंटेन है तो वहाँ पे टोरी गेट नहीं हो तो वहाँ पे होता है शिमेनावा। शिमेनावा नाम की एक रोप जैसी होती है, जैसी इस तरीके की रस्सी है जिसमें ये इस तरीके के पेपर बोल्ट्स भी लगे होते हैं जो कि प्यूरिफिकेशन का एक तरीके से सिंबल होते हैं। तो ये टोरी गेट पे भी लगे होते हैं। और जो दूसरी सेक्रेड साइट्स हैं, जैसे कोई पेड़ है उसके बांध दिया, जैसे कोई माउंटेन है उसके बांध दिया, कोई रिवर है उसके बीच में अगर सेक्रेड वहाँ पे प्लेस है तो वहाँ पे बांध दिया। तो ये भी शिमेनावा का भी यहाँ पे एक तरीके से चीज़ होती है, ये भी इनका ट्रेडिशन का हिस्सा है, इनके रिचुअल का हिस्सा है। अब बात करते हैं shinto religion के इतिहास की, हिस्ट्री को समझते हैं कि कैसे कैसे क्या क्या हुआ shintoism में। तो सिक्स सेंचुरी से पहले तो shintoism ही था और यहाँ पे Buddhism था नहीं। फिर shintoism के बाद यहाँ पे Buddhism आया, Buddhism के साथ साथ यहाँ पे Confucianism भी आया, टाओइज्म भी आया, चाइना से दूसरे रिलीजन यहाँ पे आने लग गए। तो धीरे धीरे क्या हो गया कि ये जो फॉरेन रिलीजन्स थे, चाहे वो Buddhism हो चाहे Confucianism हो, इसने ओवरशैडो कर दिया इस रिलीजन को, shinto religion को ओवरशैडो कर दिया। और जो लोग हैं वो ज़्यादा इसकी तरफ झुकाव करने लगे, स्पेशली Buddhism की तरफ, Buddhism को ज़्यादा मानने लगे, इनके ट्रेडिशंस को ज़्यादा मानने लगे, इनकी टीचिंग्स उनको ज़्यादा पसंद आ रही होंगी, जो भी चीज़ें हैं, क्योंकि वो एक ज़्यादा ऑर्गेनाइज वे में इनको मिल रहा था, ठीक है। फिर क्या होता है कि जो बुद्धिस्ट प्रीस्ट थे वो ही अब कस्टोडियन बन गए Shinto श्रीन्स के। तो उन्होंने अपने जो खुद के ऑर्नामेंट्स हैं, खुद की इमेजेस हैं, खुद के जो रिचुअल्स हैं, ट्रेडिशंस हैं, उनको यहाँ पे लागू करना शुरू कर दिया और धीरे धीरे करके shintoism जो है वो एक तरीके से डिसअपियर होने लग गया।
फिर एट्थ सेंचुरी और नाइन्थ सेंचुरी में इसको रिवाइवल करने की, रिवाइव करने की कोशिश की एक चाइनीज़ स्कॉलर थे जिनका नाम था कुकाई या कोबाडाशी। इन्होंने की, कोशिश करी कि ये जो दोनों डॉक्ट्रिन हैं Buddhism की और shinto religion की, इनके ऊपर इन्होंने कहा कि ये दोनों Shinto ही हैं भाई, दोनों shinto religion ही हैं, इनको दो अलग-अलग तरीके के shinto religion हैं, हम इनको साथ में फॉलो कर सकते हैं, इनमें कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। ऐसा नहीं है कि shintoism को फॉलो करने वाला Buddhism को नहीं मान सकता और Buddhism को मानने वाला shintoism नहीं मान सकता, जो कि इनको साथ में लेके आता था, एक ऐसी डॉक्ट्रिन थी। लेकिन ये भी इसको कहा इन्होंने, ये जो दोनों डॉक्ट्रिन को जोड़ के इन्होंने कहा कि एक नया रिलीजन एक तरह से इन्होंने बता दिया कि रोबियो रियोबू Shinto, यानी कि दो, दो तरह के Shinto हैं। लेकिन ये जो नया रिलीजन बना ना, इसमें भी जो पावर थी, जो डोमिनेंस थी, वो Buddhism की थी ज़्यादा। लोग Buddhism की तरफ झुकाव को छोड़ नहीं रहे थे, shintoism की तरफ आ नहीं रहे थे, वो Buddhism को ही फॉलो कर रहे थे। और थोड़े बहुत एलिमेंट्स यहाँ पे Confucianism के भी, Confucianism के भी थे। Confucianism भी आपको पता है एक ऐसी फिलोसॉफी है जिसको आप किसी भी धर्म के साथ फॉलो कर सकते हैं, वो कोई सेपरेट ऐसे रिलीजन नहीं है कि उसको आप अलग से ही फॉलो करेंगे। कन्फ्यूशियस के आइडियाज़ हैं वो। उसके बाद धीरे धीरे करके Shinto जो है वो धीरे धीरे डिसअपियर होने लग गया। जो कुछ बड़ी बड़ी श्रेन्स थी वहाँ पे जो उसके मानने वाले थे वो लोग वहाँ पे विजिट करते थे, वहीं पे सीमित रह गया था। जो इसके जो मॉन्क थे, जो इसके प्रीस्ट थे, वो जादू वगैरह करने लगे, जादूगर वगैरह बन गए, मैजिशियन बन गए, उनका कोई ज़्यादा महत्व रहा नहीं। धीरे धीरे करके जो एम्परर था वो भी पॉपुलर रिलीजन Buddhism को उसने अपना लिया। तो Buddhism अब यहाँ पे अपने चरम पे आ गया था जापान में, और इस समय Buddhism खूब फैला भी, पूरे के पूरे ईस्ट एशिया की अगर बात करें तो Buddhism यहाँ पे खूब फैल रहा था। लेकिन बाद में एक प्रॉपर रिवाइवल हुआ shintoism का एटीन सेंचुरी में। एटीन सेंचुरी में कुछ स्कॉलर्स थे, उन्होंने नेशनलिस्टिक आइडियाज़ और अपने धर्म को आगे इस Shinto कल्चर और कल्ट्स को लाने के लिए वापस से इनके ऊपर काफ़ी सारी बातें लिखी। और वो थे माबुटी मोटोरो नारीगागा हिरोटो असुनाने। ये नाम देखिए जापानीज़ नाम है तो मैं सही से प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूँ। तो ये लोग जो हैं इन्होंने इसके बारे में लिखना शुरू किया कि हमारा जो नेशनल रिलीजन था उसमें कोई कमी नहीं थी, उसके बावजूद भी लोग जो हैं वो फॉरेन रिलीजन की तरफ भागे और फॉरेन रिलीजन्स को उन्होंने अपनाया, हमारे कल्चर को भूल गए। इस तरीके की बातें की, एक नेशनलिस्टिक अप्रोच, एक नेशनलिस्टिक सेंटिमेंट जो है उसको जगाया इन्होंने। उसके बाद जापान में जो एम्परर है उसके भी मन में ये चीज़ आई और उसने भी इसको स्टेट रिलीजन के तौर पे जानने की, जा-, मान लिया। कुछ लोग तो Buddhism के डी डी एस्टेब्लिशमेंट की भी बात करने लगे। तो shintoism को फिर से ये एक तरह से उसका पुनरुत्थान करने की कोशिश कर रहे थे, उसको रिवाइवल कर, रिवाइव करने की कोशिश कर रहे थे और यहाँ पे हुआ भी रिवाइव। उसके बाद shintoism वापस नीचे डाउन पे नहीं गया।
और अगर अब बात करें फिर सीधा 20वीं शताब्दी की सेकंड वर्ल्ड वॉर के समय की, तो सेकंड वर्ल्ड वॉर में आप जानते हैं एक तरफ थी सेंट्रल फोर्सेस, दूसरी तरफ थी एक्सिस पावर्स, ठीक है, अलाइड फोर्सेज और दूसरी अलाइड फोर्सेज, सेंट्रल फोर्सेज नहीं, allied, allied forces versus axis forces थी। जापान जो और जर्मनी और इटली एक्सिस फोर्सेस की तरफ थे और अलाइड फोर्सेस की तरफ अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, ये सारे देश थे। और सेकंड वर्ल्ड वॉर में एक्सिस पावर की हार हुई, जापान की हार हुई और जापान के ऊपर पहली बार इतिहास में और अंतिम बार दो परमाणु बम गिराए गए, हिरोशिमा और नागासाकी में, ये बात आपको पता है। उसके बाद क्या होता है कि अमेरिकी फोर्सेस ने 1946 में ही जापान को पूरी तरह से ऑक्यूपाई कर लिया। और क्योंकि अमेरिका का जो आइडिया था डेमोक्रेसी को लेकर वो ये था कि रिलीजन को स्टेट से, पॉलिटिक्स से सेपरेट रखना है, तो सेपरेट रखने के बाद यहाँ के जो जर्नल थे उस समय डगलस मैक, मैकऑथर, वो कमांडर थे अलाइड फोर्सेस के, उन्होंने यहाँ से कहा कि ये जो स्टेट जो है फंड करता है, फंडिंग करता है shintoism को, और shintoism को एक तरह से नेशनलिस्टिक सिंबल की तरफ से जाना जाता है, ये सब चीज़ें बंद की जाएंगी। अब यहाँ पे रिलीजन को पूरी तरह से सेपरेट किया जाएगा स्टेट से, स्टेट किसी तरीके से shintoism को समर्थन नहीं देगा, लोग अपने हिसाब से इसको फॉलो करें तो करते जाएं, स्टेट नहीं करेगा। तो ठीक है, उसके बाद हुआ, लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ से उसके बाद shintoism का पतन होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। लोग अपने हिसाब से फॉलो करते आ रहे थे और डेली लाइफ में, उनके रूटीन में, उनके ट्रेडिशंस में, उनके एक्शंस में अगर आप देखेंगे तो shintoism उनके पार्ट का कल्चर बन चुका है। आज भी देखेंगे तो लोग इनके बिलीव्स में, इनकी फिलोसॉफी में बिलीव करते हैं, उन एक तरीके से कनेक्टेड हैं पूरी तरीके से, इनकी थिंकिंग, एक्टिंग, जो भी चीज़ें हैं, और shintoism के प्रीस्ट भी आपको देखने को मिल जाएंगे। अब क्लासिफिकेशन की बात करते हैं shintoism की, उसके बाद हम इनके बिलीफ्स की कुछ बात करेंगे। तो shintoism को तीन भागों में आप देख सकते हैं, एक है श्रीन shinto, एक है सेक्ट shinto, एक है फोक shinto. श्रीन shinto जो है वो क्या है, जिसको जिंजा shinto भी कहा जाता है, ये वो shinto है जो ओरिजिनली था, जो एंशिएंट टाइम से चलता आ रहा है, जिसमें स्टेट, जिसको स्टेट रिलीजन बनाया गया था और जो जापानीज इंपीरियल फैमिली थी वो इसको फॉलो करती थी और इसके रिलेशन थे इसके साथ। तो ये पुराना shinto है जो ओरिजिनल shinto हुआ करता था। उसके बाद सेक्ट shinto की बात करें तो ये इसी से निकल के आया और तेरह छोटे-छोटे सेक्ट हैं, मेजर सेक्ट्स हैं shinto, सेक्ट shinto के या क्योहा shinto के, जो अलग-अलग टाइम पे ओरिजिनेट हुए, जो इनके जो ओरिजिनेटर थे, जो सिस्टमाइजर्स थे, जिन्होंने अपनी अपनी फिलोसॉफी दी, अलग-अलग स्कूल ऑफ shintoism इनको कहा जाता है। ये अपनी अपनी फिलोसॉफी दे रहे थे, स्कॉलर्स थे जिन्होंने shintoism को अपने अपने हिसाब से व्याख्या की इसकी। तो वो जो है वो तेरह सेक्टर में बट गया, इसको कहा जाता है सेक्ट shinto. और तीसरा जो है वो है फोक shinto, जो कि एक तरीके से फोक रिलीजन की तरह से इसको देखिए, क्योंकि जैसे अलग-अलग जगह पे जापान के इस हिस्से से इस हिस्से की तरफ जाओगे तो आपको अलग-अलग तौर पे अलग अलग ट्रेडिशंस और अलग अलग रिचुअल्स देखने को मिल जाएंगे। और उनका कारण ये है क्योंकि shintoism की कोई होली बुक और होली स्क्रिप्चर तो है नहीं, तो हार्ड एंड फास्ट कोई रूल नहीं है, तो समय के साथ साथ चीज़ें चेंज तो होंगी, अपग्रेड तो होंगी। तो वो जो फोक shinto है वो ये है कि जो अलग अलग रोड साइड आपको चीज़ें दिख जाएंगे, रिचुअल्स दिख जाएंगे, वो जो फॉलो करते हैं उसको फोक shinto कहा जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं इनकी मेजर डाइटीज़ की। मेजर डाइटीज़ में देखिए कुछ डाइटीज़ हैं जिनको बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। सात तो ये अदर गॉड्स हैं जिनको गॉड जिनकी पूजा अलग अलग पोर्टफोलियो के तौर पे की जाती है। और ये जो सबसे इंपॉर्टेंट, देखिए shintoism की बात करें तो एक पॉलीथिस्टिक रिलीजन है जिसमें बहुत सारे गॉड्स की पूजा होती है, उसको पॉलीथिस्टिक बोलते हैं। जो मोनोथिस्टिक है उसमें एक ही गॉड की पूजा होती है, जैसे Islam है, जैसे कि जैसे कि जुडाइज्म है, जैसे कि क्रिश्चियनिटी है, लेकिन यहाँ पे पॉलीथिस्टिक है। और यहाँ पे जो गॉडेस हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट गॉडेस है वो हैं अमातेरासु। अमातेरासु है, इनको बोला जाता है सन गॉडेस। और ये माना जाता है कि प्रकृति की शुरुआत से ही थी, इन्हीं की वजह से सब चीज़ों का एक तरीके से राइज हुआ। kami ने सबसे पहले इन्हीं को क्रिएट किया था, जो सबसे पहले एंसेस्टर kami थे उन्होंने इन्हीं का इन्हीं की इनको ही एक तरीके से बनाया था। और ये हैं सन गॉडेस। तो जो सन गॉडेस जो हैं ये पहली kami है, सॉरी, और इनका ऐसे तो ये सन इनका होम माना जाता है, सन गॉडेस हैं, लेकिन सभी हिस्सों में माना जाता है कि सब जगह ही हैं अमातेरासु, चाहे बड़े नदी नाले पहाड़ी सब जगह पे अमातेरासु का वास है। जैसे कहते हैं ना कण कण में भगवान है, वैसा ही कॉन्सेप्ट इसमें है। अने इनारी जो हैं वो गॉड ऑफ राइस और फूड प्रोडक्शन माना जाता है। सुसानो ओ मिकोटू ये जो है इनको गॉड ऑफ सी और स्ट्रॉम माना जाता है। और जो मैंने कहा कि जब भी अगर ह्यूमन बीइंग कई बार क्या है, आगे वो कॉन्सेप्ट आएगा, मैं आगे वहीं पे बता दूंगा, छोड़िए पहले इन गॉड्स को समझ लीजिए। उसके बाद सात गॉड्स हैं जिनको गुड लक के, जो गुड लक को रिप्रेजेंट करते हैं और इनकी पूजा अप, अपने अपने जो चीज़ आपको चाहिए उस हिसाब से पूजा की जाती है। तो जुजोरिन जो है जिनको कहा जाता है गॉड ऑफ लॉन्गेविटी, यानी कि लंबी लाइफ के देवता हैं ये। बेनेट जो है वो गॉडेस ऑफ ब्यूटी हैं, म्यूजिक हैं, लिटरेचर हैं और नॉलेज हैं। बिशन माउंटेन जो हैं इनको कहा जाता है गॉड ऑफ वॉरियर्स। और होटोई जो हैं, होटेई जो हैं इनको कहा जाता है god of health and god of abundance. Ebisu जो हैं god of fisherman, merchants and good fortune हैं। डेकाकू जो हैं वो गॉड ऑफ वेल्थ, कॉमर्स और हाउस होल्ड्स हैं। फुकरुक रुजू जो है वो god of happiness, wealth and longevity हैं। तो जो भी गॉड हैं, जो भी आपको चीज़ चाहिए उस हिसाब से उसकी पूजा कर सकते हैं। लोग सभी की पूजा करते हैं, सभी को ही एक तरीके से वो मानते हैं। और इनका प्राइम ऐसा कॉन्सेप्ट भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा वर्शिप में मानते हैं, बस ये जाते हैं, रोज़ नहीं जाते मंदिर में, टेम्पल्स में, श्राइन्स में रोज़ नहीं जाते हैं, कभी जाते हैं। तो उस तरह से कोई हार्ड फास्ट रूल इनका बना नहीं रखा कि आप जाके इतना माथा टेकोगे तभी जो जोरिन आपसे खुश होंगे और आपकी लंबी लाइफ मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है।
फिलोसॉफी ऑफ एक्शन क्या है? देखिए मैंने क्या कहा था कि बिलीफ और एक्शन के बारे में बात करें तो मेनली shintoism किसके बारे में बात करता है कि क्या आप प्रैक्टिस क्या करते हैं, मेन यही तो फोकस था शुरुआत में ही, इसके बारे में बात थी। और क्या आप बिलीव करते हैं, ये दो चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, ये दो चीज़ें ही सबसे ज़्यादा इन्हीं पे जोर दिया जाता है shintoism में। shintoism कहता है कि प्योरिटी प्रमोट किस चीज़ को करता है, प्योरिटी, सिंसियरिटी, ग्रेटिट्यूड को एक तरीके से प्रमोट करता है। और shintoism में कहा जाता है कि सभी जो ह्यूमन बीइंग्स हैं वो तो kami के बच्चे हैं और kami जो चाहते हैं उनकी मर्जी के खिलाफ तो कुछ हो ही नहीं सकता। जो ह्यूमन बीइंग अपनी डेली लाइफ में जो भी करता है वो kami की मर्जी से ही करता है। तो सिन का तो कॉन्सेप्ट ही नहीं है, पाप का तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि पाप कोई हो सक, कर सकता है, क्योंकि ईश्वर की मर्जी के बिना, kami की मर्जी के बिना तो पत्ता भी नहीं हिल सकता, ऐसा कॉन्सेप्ट है। तो फिर भी क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं ह्यूमन बीइंग जो करता है अपने कर्मों से, कुछ चीज़ें ऐसी हो सकती हैं जिससे उसकी लाइफ जो है वो पोल्यूट हो जाए, जिसको कहते हैं ना हार्मफुल एक्टिविटीज़ की जैसे जिसको कहा जाता है टिसुमी, ये जो है इसकी वजह से लाइफ पोल्यूट हो सकती है। लेकिन ऐसा नहीं कि परमानेंटली पोल्यूट हो गई, परमानेंटली पोल्यूट नहीं हो सकती। अगर इंसान चाहिए, इनको चाहिए कि वो उसको अपनी लाइफ को प्योरीफाई करना चाहता है तो प्योरीफिकेशन किया जा सकता है। ये जो पॉल्यूशन है इसको हटाया जा सकता है किसके थ्रू, रिचुअल्स के थ्रू। तो रिचुअल्स के थ्रू ये चीज़ें की जा सकती हैं। और रिचुअल्स को फॉलो कहाँ कहाँ जाके रिचुअल्स को करना है, श्रीन्स में, जिंजा में, शिंजो जिसको कहा जाता है वहाँ पे इनको किया जाता है। और शिंजो या जिंजा वो जगह है जहाँ पे जो ईश्वर हैं, जो kami हैं, वो किसके साथ इंटरेक्ट करते हैं, ह्यूमन बीइंग्स के साथ। वहाँ पे आपको प्रीस्ट मिलेंगे। और प्रीस्ट का कल्चर इनके यहाँ पे काफ़ी लिबरल है कि मैन और विमेन दोनों ही यहाँ पे प्रीस्ट बन सकती हैं, कोई भी उनकी जात पात नहीं होती, कोई भी प्रीस्ट बन सकता है। साथ ही साथ वो शादी भी कर सकते हैं, उनके बच्चे भी हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर कोई प्रीस्ट बन गया तो उसके लिए कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल बना दिए कि आपका दायरा ये सीमित हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। और ये जो प्रीस्ट हैं ये हेल्प करते हैं लोगों की इन रिचुअल्स को कंप्लीट करवाने में, क्योंकि इनको ज़्यादा पता होता है कि उन रिचुअल्स को किस तरह से फॉलो करवाना है, एक तरह से परफॉर्म करवाना है, चाहे चाहे प्रेयर्स को चैंट करवाना हो, चैंटिंग प्रेयर्स हो, प्योरीफिकेशन हो, ऑफरिंग्स हो, ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं ये प्रीस्ट करवाते हैं। साथ ही साथ kami को खुश करने के लिए और उसको ऑनर में डांस और सिंगिंग जैसी एक्टिविटीज़ को भी परफॉर्म किया जाता है इन जो प्रीस्ट हैं इनके द्वारा। तो ये चीज़ है, इसमें बहुत ज़्यादा कोई ऐसा कट्टर हार्ड कोर रूल नहीं बना रखा है कि इस तरह से करना है, ये ये ही मेथड है। तो सब तरीके से ये पूजा पाठ यहाँ पे होती हैं। यहाँ पे रिचुअल्स में प्यूरिफिकेशन होता है, प्रेयर्स होते हैं, हाइम्स होती हैं, एडोरेशन होता है, ऑफरिंग्स होती हैं। और ऑफरिंग्स इस तरह से होती हैं, देखो यहाँ पे मीट को ऑफर नहीं कर सकते आप, तो इसका मतलब सेक्रीफाइस नहीं होगा, एनिमल सेक्रीफाइस नहीं होगा। यहाँ पे आप जो ऑफरिंग्स होंगी उसके अंदर साके ड्रिंक करते हैं, सेरेमनीज में साके को ड्रिंक करते हैं, जो जापानीज साके है, आपने नाम सुना होगा, कई बार मूवीज़ वगैरह में देखा भी होगा। तो ये सब चीज़ें होती हैं। क्लोजिंग सेंचुरी जो है इसके एक सेरेमनी होती है। अलग-अलग तरीके की म्यूजिक एंड डांस को भी यहाँ सेरेमनी में इंक्लूड किया गया है। सरमन है जो ऑप्शनल है, तो अलग-अलग तरीके की सेरेमनी यहाँ पे की जाती हैं और ये रिचुअल्स ही इनके लिए एक तरीके से पूरे का पूरा रिलीजन और ट्रेडिशन है। रिचुअल्स के थ्रू ही आप प्योरीफिकेशन कर सकते हैं और एक तरीके से kami जो हैं उनको अपनी श्रद्धा अर्पित कर सकते हैं। ठीक है, फेस्टिवल्स की बात करें तो कुछ फेस्टिवल्स भी यहाँ पे होते हैं। स्प्रिंग फेस्टिवल है, अलग-अलग जगह पे जाएंगे तो आपको अलग-अलग फेस्टिवल्स साल के अलग-अलग महीनों में आपको दिखेंगे। कुछ हार्वेस्टिंग फेस्टिवल जो कि हर एक रिलीजन में, हर एक फोक कल्चर में आपको देखने को मिलते हैं। स्प्रिंग फेस्टिवल्स है जिसमें हारू मस्टूरी इसको कहा जाता है, जहाँ पे गुड हार्वेस्टिंग के लिए ये फेस्टिवल किया जाता है। ऑटम फेस्टिवल है, ये भी हार्वेस्टिंग का एक फेस्टिवल है। जो मेन फेस्टिवल है, जो एनुअल फेस्टिवल होता है रेसाई, जो साल में एक बार होता है, न्यू ईयर वाला फेस्टिवल, इसमें सब लोग एक तरीके से जापान में एक कल्चर ही आपको देखने को मिलेगा कि जो लोग shintoism को ज़्यादातर चीज़ों को नहीं फॉलो करते वो भी इस ट्रेडिशन में जाके फॉलो करते हैं, इस न्यू ईयर ईव पे मिलते हैं, एनुअल फेस्टिवल में सम्मिलित होते हैं और अपने अपने तरीके से इसको सेलिब्रेट करते हैं। और ये इसका एक इम्पोर्टेंट ट्रेडिशन है, आइस बाथ रिचुअल इसको बोलते हैं, न्यू ईयर पे होता है ये प्योरीफिकेशन के लिए। इसमें ये अपनी प्योरीफिकेशन भी करते हैं और अपने जो भी चीज़ें इनको चाहिए उसके लिए श्रद्धा अर्पित करते हैं kami को, और kami से जो चीज़ें इनको मांगनी है वो मांगते भी हैं। तो ये इस तरीके के फिलोसॉफी को ये लोग फॉलो करते हैं, इस तरीके के ट्रेडिशंस और रिचुअल्स को फॉलो करते हैं। होपफुली आपको इनकी हिस्ट्री, इनके ट्रेडिशंस, इनके कल्ट्स को, ये इनका जो कल्ट है वो समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक और शेयर तो कर ही सकते हैं। आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day. See you in next video.